श्री रामचंद्र कृपालु भज मन हरण भव भय दारुणम। ये भजन तो आप सभी ने सुना ही होगा। इसमें कहा जा रहा है, हे मन, उन कृपालु रामचंद्र का भजन करो जो इस संसार के भय और दुख का हरण करने वाले हैं। सच भी है, भगवान राम का नाम जितना अंतर्मन को सुखद लगता है, उतना ही दो अक्षर का ये नाम हर दुख संकट के निवारण का कारण बनता है। राम नाम लेने भर से सभी बंधनों से मुक्ति मिल जाती है। आप सभी जानते हैं कि श्री राम का जन्म सूर्यवंश में हुआ था, लेकिन उन्हें रामचंद्र जी भी कहा जाता है। आखिर उनके नाम के साथ चंद्र लगाने का क्या अर्थ हो सकता है, जबकि चंद्रवंश में तो भगवान विष्णु ने श्री कृष्ण के रूप में अवतार लिया था, लेकिन श्री कृष्ण को कभी कृष्ण चंद्र नहीं कहा जाता था। आखिर ऐसा क्यों है? सूर्यवंश में जन्म लेने के बाद भी उनके नाम के साथ चंद्र क्यों जुड़ता है? और चंद्रवंश में जन्म लेने के बाद भी श्री कृष्ण को श्री कृष्ण चंद्र क्यों नहीं कहा जाता है? इसके बारे में बहुत कम लोगों को पता है। गौर करने वाली बात यह है कि भगवान राम का जन्म दिन के वक्त हुआ था। उस वक्त न तो रात थी और न ही चंद्रमा आकाश में नजर आ रहे थे। फिर भी उनके नाम के साथ चंद्रमा का नाम शोभा क्यों देता है? इसकी पूरी कहानी समझने के लिए इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें। और अगर आपने अब तक thekarma को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से करें, क्योंकि हमारे चैनल पर ही आपको मिलेगा सनातन धर्म से जुड़ा सच्चा ज्ञान, वो भी अपने शुद्ध रूप में। इस प्रश्न का उत्तर वाल्मीकि रामायण के बालकांड के प्रथम सर्ग में ही छिपा है। एक समय की बात है, तपस्वी वाल्मीकि जी ने मुनि श्रेष्ठ नारद जी से पूछा।
कोन्वस्मिन् साम्प्रतं लोके गुणवान् कश्च वीर्यवान् धर्मज्ञश्च कृतज्ञश्च सत्यवाक्यो दृढव्रतः।
वाल्मीकि जी ने इसके बाद पूछा कि सदाचार से युक्त समस्त प्राणियों का हित साधक, विद्वान, सामर्थ्यशाली और एकमात्र प्रिय दर्शन पुरुष कौन है? 11 गुणों के बारे में पूछने के बाद भी मुनिवर का सवाल जारी रहा और उन्होंने पूछा कि मन पर अधिकार रखने वाला, क्रोध को जीतने वाला, कांतिमान और किसी की भी निंदा नहीं करने वाला कौन है? संग्राम में कुपित होने पर किससे देवता भी डरते हैं? इसी तरह मुनिवर वाल्मीकि जी ने करीब 16 गुणों वाले एक पुरुष के बारे में देव ऋषि नारद जी से जानना चाहा। तीनों लोकों का ज्ञान रखने वाले नारद जी ने भी प्रसन्नतापूर्वक जवाब दिया।
इक्ष्वाकुवंश प्रभवो रामो नाम जनैः श्रुतः नियतात्मा महावीर्यो द्युतिमान् धृतिमान् वशी।
अर्थात इक्ष्वाकु वंश में उत्पन्न एक ऐसे पुरुष हैं जो लोगों में राम नाम से विख्यात हैं। वो ही मन को वश में रखने वाले, महाबलवान, कांतिमान, धैर्यवान और जितेंद्रिय हैं।
बुद्धिमान नीतिमान वाग्मी श्रीमान शत्रुनिबर्हणः विपुलांसो महाबाहु कम्बुग्रीवो महाहनुः।
वो बुद्धिमान, नीतिज्ञ, वक्ता, शोभायमान और शत्रु संहारक हैं। उनके कंधे मोटे और भुजाएं बड़ी बड़ी हैं, ग्रीवा शंख के समान और ठोड़ी मांसल है। नारद जी ने श्री राम के रूप, सौंदर्य और गुणों का बखान कुछ इस कदर किया कि उनके शब्द खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे थे। उन्होंने भगवान राम को धर्म का ज्ञाता, सत्य प्रतिज्ञ, यशस्वी, ज्ञानी, पवित्र, जितेंद्रिय, मन को एकाग्र रखने वाला और प्रजा के हित साधन में लगे रहने वाला बताया। नारद जी कहते हैं कि राम प्रजापति के समान पालक, श्री संपन्न, वैरी विध्वंसक, जीवों और धर्म के रक्षक हैं, स्वधर्म और स्वजनों के पालक, वेद वेदांगों के तत्ववेत्ता, धनुर्वेद में प्रवीण, अखिल शास्त्रों के तत्वज्ञ, स्मरण शक्ति युक्त और प्रतिभा संपन्न हैं। इस तरह नारद जी ने श्री राम के करीब 16 उत्तम गुणों का वर्णन वाल्मीकि जी से किया। हालांकि वाल्मीकि रामायण में इस बात का उल्लेख नहीं मिलता कि राम जी के नाम के साथ चंद्र क्यों जुड़ा, लेकिन कहा जाता है कि जिस तरह चंद्रमा 16 कलाओं से संपन्न है, ठीक उसी तरह श्री राम भी 16 कलाओं और गुणों का भंडार हैं। गौर करें तो चंद्रमा की 16 कलाओं में शामिल हैं अमृत, मनदा अर्थात विचार, पुष्प यानी सौंदर्य, पुष्टि अर्थात स्वस्थता, तुष्टि अर्थात इच्छापूर्ति, धृति यानी विद्या, शासनी जिसे तेज भी कहते हैं, चंद्रिका अर्थात शांति, कांति यानी कीर्ति, ज्योत्सना मतलब प्रकाश, श्री अर्थात धन, प्रीति मतलब प्रेम, अंगदा अर्थात स्थायित्व, पूर्ण मतलब की कर्मशीलता और पूर्णामृत यानी कि सुख। इतना ही नहीं, मनुष्य के मन को चंद्रमा के समान ही माना गया है, जिसकी अवस्था घटती बढ़ती रहती है। गौर करें, भगवान राम 16 गुणों से परिपूर्ण थे, जबकि चंद्रमा की 16 कलाएं इंसान को परिपूर्ण बनाती हैं। ऐसे में कहा गया कि राम भले ही सूर्यवंश में जन्मे हों, लेकिन वो उन 16 कलाओं से पूरी तरह परिपूर्ण थे जो चंद्रमा में पाई जाती हैं, और इसी वजह से उनके नाम के आगे लगाया गया चंद्र, जिनसे उनका नाम पड़ा रामचंद्र। यहां हम आपको एक और बात बता दें, राम जी के नाम के साथ चंद्र लगने के पीछे कई तरह की कथाएं प्रचलित हैं, जैसे कि राम जन्म के समय चंद्रमा को उनके दर्शन सबसे आखिर में होना और उसकी वजह से चंद्रमा की नाराजगी को दूर करने हेतु भगवान राम द्वारा उनको वरदान दिया जाना कि अब से वो अपने नाम के पीछे चंद्र लगाएंगे। लेकिन इन सभी कथाओं का वर्णन किसी भी ग्रंथ में देखने को नहीं मिलता।
कहा तो यहां तक जाता है कि चंद्रमा इस बात से नाराज थे कि भगवान राम ने सूर्यवंश में जन्म लिया, जबकि चंद्रमा ने उनके अकेलेपन में हमेशा साथ दिया। इस वजह से राम जी ने उनकी नाराजगी को दूर करने हेतु अपने नाम के साथ चंद्र लगाया। लेकिन इस कथा का वर्णन भी किसी ग्रंथ या पुराण में देखने को नहीं मिलता। ऐसे में अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें।